कि तुसी वी हो पत्री दी समस्या तो परिशान कि पेट दे विच हुंदी है बार-बार दर्फ आखरकार कि में पैदा हुंदी है शरीर दे विच पत्री इस समस्या तो कि में जा सकता है बच्या सश्रिकाल मैं सोनिया तुसी जुड़ेओ नेक्स्ट पंजाब देनाल पत्री दी समस्या आज़े टाइम देवेचे एक आम समस्या बन गई है अगर थोड़े सरीर देवेचे पत्री है तो जल्द ही निजात पाई जा सक दी है कहा जन्दा भी जदो पत्री हो जावे ते दवाई लए कसरत करिए अपनी जंदगी देवेचे सुदार करिए तो उस तो बच आ जा सकता है कहा जान्दा भी जदो शरीर देवेचे खनीचे लून पत्थर दा रूप ता अर्लेंदे ने ते उस दे नाल पत्री बन जान्दी है पत्री ज्यादा तर मूंगी दे दाने दे अकार दी हुंदी है पर केई-केई वार पत्री जोवा और मतर दे दाने बराबर वड़ी हो सक दी है पर पत्री शरीर दे वेचे हुंदी क्योवा आज थानू एस दे कारण वी दसांगे रिसर्च मताबेक यूरिक आसिड नो मेंटेन रखन ले काफी पाणी पीना चाहिदा है पाणी ना पीना अक्सर गुर्दे दी पत्री बनन दा एक मुख कारण मन्या जोन दा है विटामिन डी या केल्शियम लंबे समय तक लई जावे ता शरीर चे केल्शियम दी मात्रा हो सकती है इस तो उलावा मुटापा वदन स्विजिकल एक्टीविटी डा काट होना ऑग्ना केल्शियम दी मात्रा क कारण मन्या जो जाएगी ता पत्री बन जाएगी अगर केल्शियम दी मात्रा प्रोटीन वाली खुराक जीवें मटन चिकन पनीर मच्छी आंडा दुद्ध आधी खाना इवी पत्रीदा कारण मन्या जानदा है इस बारे जानकरी दवाते है जो सबतों पहला सेब सिर्केश सिल्ड करते हैं जो किड्मी पत्री प्तुट्टीसों चोटे टुकड़ियां सिर्केश सेवन सिमस्य पाई छाने हुआ अламदे जेतुन अते नीमगु नीमगुदा रास पत्सरीन 화णा की देल सीदा हुद नेयानाु अनार बहुत ही वाल ओलाद। इता बुआ झिएवर नीमपुलाना अना असी है को पसंबना अलो ते रुजाना स्वेरे शाम पाणीना लेकर चमच लोगे ता तुहानू वी पत्री दी समस्या तो निज्जात मिल सकेगी इस दे नाली अपनी रुजाना दी जिंदगी देविचे खान पीन दिया जो वी चीजा हुंदियान है जंक फूट छड़के बार्दा ख खाना खाया जावे ता एस दे नाली जिंदगी देविचे सुदार हुंता है ते साड़े शरीर नो जो समस्या वाँ लग दिया उस तो किते न किते बच्या जा सकता है एसी साड़ी आज दी महत्वपुर अचान कारी मैंनों उमीदत हनो पसंद आई होएगी एस दे नाली मै मैंनों यानिकी सोनें देओ इजाज़ते जुड़े रवो नेक्स्ट पंजाब देना कि तुसी वी हो पत्री दी समस्या तो परिशान कि पेट दे विच हुंदी है बार-बार दर्फ आखरकार कि में पैदा हुंदी है शरीर दे विच पत्री इस समस्या तो कि में जा सकता है बच्या सश्रिकाल मैं सोनिया तुसी जुड़ेओ नेक्स्ट पंजाब देनाल पत्री दी समस्या आज़े टाइम देवेचे एक आम समस्या बन गई है अगर थोड़े सरीर देवेचे पत्री है तो जल्द ही निजात पाई जा सकती है किया जानदा भी जदो पत्री हो जावे ते उसनों कड़ना बहुत ओखा हो जानदा है क्योंकि जे पत्री निकल जानदी है ते बार बार फिर होंदा खत्रा बने अरेंदा है पर पत्री दी समस्या नो भी अगर से तरीके नल असी दवाई लेए कसरत करिए अपनी जिन्दगी दे वीच सुदार करिये तो उस्तों बचया जा सक्दा है क्या जानदा भी जदो शरीर दे वेच खनीच दे लून पत्थर दा रूप ता अर्लेंदेन आथे उस दे नाल पत्री बन जानदी है पत्री ज्याद तर मुंगी दे दाने दे अकार दी हुन दी है पर कई-कई वार पत्री जोवा और मतर दे दाने बराबर वड़ी हो सकती है पर पत्री शरीर दे वेचे हुंदी क्यों आज थानू एस दे कारण वी दसांगे रिसर्च मुताबेक यूरिक आसिड नो मेंटेन रखन ले काफी पाणी पीना चाहिदा है पाणी ना पीना अक्सर गुर्दे दी पत्री बनन दा एक मुख कारण मन्या जोन दा है विटामिन डी या कैल्शियम लंबे समय तक लई जावे तशरीर चे कैल्शियम दी मातरा प्रोटीन वाली खुराक जिवे मटन चिगन पनीर अंडा दुद आधी खान यह भी पथ्री दे कारण मन्निया जॉन दा है कार दे विच रहक है सब्तो पहला सेपध ओं सिरक चैसिट्री के सब्सषै चंगी मात्रा दे विच होंदा है जो प्री और चोटे टुकडियां देविच कटना शुरू कर दिन्दा है कोसे पाणी नाल दो चमच सिर्के दा सेवन करके पथरी दी जो समस्या उस तो निज़ात पाई जा सक भी है इस तो इलावा जैतुन अते नीम्बू नीम्बू दा रास पथरी नो तोड़न देविच मदद कर दा है जैतु वदिया काम करता है इस दा जूस पीन नाल शुरू पाणी दी कमी नहीं हुन दी है गुर्दे दी पथरी च भी बहुत ज़्यादा आराम मिलता है नेमदिया पत्यानों साड़के पसंबना अलो ते रुजाना स्वेरे शाम पाणी ना लेक चमच लोगे ता तुहाननों वी पत्रीदी समस्य तो निजात मिल सकीए इस दा नाली अपनी रुजाना दी जिंदगी दे वेचे खान पीन दिया जोवी चीजां हुं दिया नहीं जंक्क फूड चढके कि बार्दा खाना चटकी करदा सादा खाना खाया जावें तो एस दे नाल वी जिंदगी दे विच्छ सुदार हुंता है ते साधे शरीर नो जो समस्या वा लग दियां उस तो किते न किते बच्या जा सकता है कि दूसी वी हो पत्री दे समस्या तो परिशान कि पेट दे विच्छ हुंदी है बार-बार दर्फ अखरकार कि में पैदा हुंदी है शरीर दे विच्छ पत्री इस समस्या तो कि में जा सकता है बच्या अगर थोड़े शरीर दे विच्छ पत्री है तो जल्द ही निजात पाई जा सकती है कहा जान दा है जदो पत्री हो जावे ते उसनो कड़ना बहुत ओखा हो जान दा है क्योंकि जे पत्री निकल जान दिया ते बार-बार फिर होंदा खत्रा बने अरेंदा है पर पत्री दी समस्या नो भी अगर से तरीके नल असी दवाई लेए कसरत करिये अपनी जंदगी द के खणीज दे लून पत्थर दा Рूप ता अर्लेंते न है ति उसनाल पत्थरी बन जान दिया पत्थरी जाद तर मूंगी दे दाने अकार दी होंदी पर के कई वार पत्री जोहा और मतर दे दाने बराबर वड़ी हो सक्थVA süरीर दे वेच्च धनो एम देक कारण भी pri दसांगे रिसर्च मुताबे का यूरिक एसिड नो मेंटेन रखन ले काफी पाणी पीना चाहिदा है पाणी ना पीना अक्सर गुर्दे दी पत्री बनन दा एक मुख कारण मन्ने जान दा है विटामिन डी या कैल्शियम लंबे समय तक लई जावे तशरीर चे कैल्शियम दी मात्र जो ओ वद चांदी है जसे कारण भी पत्री हो सकती है इस दो इलावा मोठापा वदना फिजिकल एक्टिविटी दा काट होना हाई ब्लड प्रेशर ते शरीर दे विचे कैल्शियम दी मात्रा कारण मन्ने जान दा है जित्फे कैल्शियम दी मात्रा वद हो जाएगी ता पत्री बन जाएगी अगर केल्शियम दी मात्रा काट हूं दी है ता भी पत्री दा इसनों मुख कारण मन्या जानता है खाने चो बहुत जादा लून लेना प्रोटीन वाली खुराक जीवें मतन चिकन पनीर मच्छी आंडा दुद आधी खाना इवी पत्री दा कारण मन्या जानता है पत्री के टीक विए इलाज कार सकते हैं इस दे बारे जान करी दवांगे सब तो पहला सेब दा सिर्का जोऊ पत्री दिले कारण मन्या जानता है सेब दे सिर्के चिस सिट्रिक आसिड चंगी मात्रा देविच हुनदा है जो किड्मी दी पत्री नू छोटे टुकडियां देविच कटना शुरू कर दिनदा है कोसे पाणी नाल दो चमच सिर्के दा सेवन करके पत्री दी जो समस्य आउस तो निज़ात पाई जा सक भी है मिला कई पिं नाल पत्री दी समस्य जो दूर हो जान दी तो इसदागी पत्री 10 मेंन शाड़ा के पसंबं आलो ते रुजाना श्वेरे श्याम पाणीना लेकों चमच लोगे तो अनू वी पत्री 12 तो निज्जात अत्र मिल सकेई अपनी रोजाना दी जिंदगी देविचे खान पींदे जो भी चीज़ां हुन दियान है जंक फूट छड़के बारता खाना छड़के करदा सादा खाना खाया जाए तो एज दे नालवी जिंदगी देविचे सुदार हुनता है ते साठे शरीर नो जो समस्या मा लग दिया उ दोस्तों किते न किते बच्चे आजा सकता है एसी साथ डी आस दी महत्तपुर अंचानकारी मैंनों उमीदत हनों पसंद आई होएगी एस दिनाली मैंनों यानिकी सोन्यन देओ इजाज़त ते जुड़े रवो नेक्स्ट पंजाब दिनाल